तो बच्चों, हमने देखा कि जो धमनियाँ होती हैं, इन्हें हम महसूस करते हैं। क्यों? क्योंकि जो रक्त है वो जब हमारे हृदय में जाता है तो हृदय धड़कता है और हृदय के साथ साथ ये धमनियाँ भी धड़कती है। तो यहाँ पर आप हाथ रख के देखिए, आपके फिंगर को यहाँ पर रखिए तो आप देखेंगे कि ये धड़कन हमें महसूस हो रही है। ऐसे ही अगर आप यहाँ पर कोहनी के पास पर भी इस धड़कन को महसूस कर सकते हैं। तो बच्चों, अभी हमने देखा कि धमनियों में जो रक्त बहता है उसका रंग होता है सुर्ख लाल और शिराओं में जो रक्त बहता है उसका रंग होता है गाढ़ा लाल। अब ये सुर्ख लाल और ये गाढ़ा लाल क्यों होता है? क्योंकि धमनी जो होती है इसमें शुद्ध रक्त बहता है, मतलब ऑक्सीजन युक्त रक्त बहता है, जबकि जो शिराएं होती है उसमें ऑक्सीजन रहित रक्त बहता है, इसलिए इसका जो रंग होता है वो गाढ़ा लाल होता है। लेकिन यहाँ पर एक अपवाद है। फुफ्फुस धमनी ऐसी धमनी है जिसमें अशुद्ध रक्त बहता है और फुफ्फुसी शिराएं ऐसी शिरा है जिसमें शुद्ध रक्त बहता है। तो धमनी और शिरा में जब आप अंतर लिखते हैं तो ये अंतर भी आप लिख सकते हैं। ऐसे ही बच्चों, धमनी और शिरा के संपर्क मार्ग को हम कहते हैं केशिकाएं। यहाँ पर आप देख सकते हैं इधर धमनी है और बीच में केशिकाएं दिख रही है जो कि पतली महीन संरचना है, और इसके बाद आप देख रहे हैं शिराएं। तो धमनी से जो रक्त जा रहा है ये केशिका से होते हुए शिराओं में पहुंच रहा है। तो कहीं ना कहीं धमनी और शिरा में जो रक्त बह रहा है इनका संपर्क कहाँ से हो रहा है? केशिकाओं से हो रहा है। तो इसकी भी खोज धमनी और शिरा के बाद इसकी भी खोज कुछ समय बाद हुई थी। अब हम जानेंगे कि हमारा जो परिवहन तंत्र है इसमें हार्ट की संरचना, हृदय की संरचना कैसी होती है, कैसा दिखता है हार्ट, और ये कहाँ पर हमारे शरीर में उपस्थित रहता है, इसकी पोजीशन क्या है, ये कैसे कार्य करता है, मतलब इसकी कार्यविधि भी हम समझेंगे। साथ ही हम देखेंगे कि हार्ट में रक्त का दोहरा परिसंचरण कैसे होता है। तो सबसे पहले हम जानते हैं कि हमारा हार्ट दिखता कैसे है। तो यहाँ पर आप देख, देख रहे हैं हार्ट आपको दिखाई दे रहा है, ये कैसे दिख रहा है आपको? ये मांसपेशियों से बना हुआ एक अंग है जो कि एक पंप की तरह कार्य करता है। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं, और यहाँ कहाँ पर उपस्थित है, चलिए इसकी पोजीशन को हम देख लेते हैं। तो यहाँ पर आप देखिए जो हार्ट है ये पसलियों के अंदर में उपस्थित है। हमारी जो रिब केज है इसके अंदर में ये हार्ट उपस्थित है। ये रिब केज जो होती है ये हार्ट को सुरक्षित रखती है।
उसके बाद दो फेफड़ों के बीच में भी ये उपस्थित है, ठीक है, डायफ्राम के ऊपर में ये उपस्थित है और हम देख रहे हैं कि थोड़ा सा इसका जो निचला हिस्सा है ये बाएं तरफ झुका हुआ है। मतलब हमारा हार्ट बाएं तरफ उपस्थित नहीं है बल्कि दोनों फेफड़ों के बीचों बीच है, बस हार्ट का जो निचला हिस्सा है वो बाएं तरफ झुका हुआ है। तो हम क्या सोचते हैं कि हार्ट जो होता है ये बाएं तरफ उपस्थित है, पर वास्तव में ये बाएं तरफ उपस्थित नहीं होता है। तो इसकी पोजीशन तो आप समझ गए कि हमारा हार्ट जो है कहाँ पर उपस्थित है। तो बच्चों हार्ट ये लगातार पंपिंग करते रहता है, रक्त का परिसंचरण करने का काम करता है। रक्त का परिसंचरण मतलब ब्लड सर्कुलेशन का काम करता है, मतलब हमारे रुधिर से पोषक तत्व, आवश्यक गैसें और कुछ अन्य आवश्यक पदार्थ का यातायात होता है, मतलब हर एक कोशिका तक पहुंचता है। किसकी सहायता से? रक्त की सहायता से। इसी को हम कहते हैं रक्त का परिसंचरण। तो ये जो हार्ट है ये हमारी बंद मुट्ठी के इतने आकार का होता है और मांसपेशियों का बना होता है और ये लगभग इतना इसका साइज होता है। तो दिन भर में जो हार्ट है लगभग सात हज़ार लीटर रक्त को पंप करता है, जिसमें से अगर हम आ, हार्ट में ये रक्त कितने बार गुजरता है इसका पता करेंगे तो आप देखेंगे कि ये लगभग चार दशमलव सात से पाँच दशमलव पाँच लीटर रक्त को दिन भर में ये हार्ट से पंद्रह सौ बार गुजरता है। कितने बार गुजरता है हार्ट से? पंद्रह सौ बार इसको ये गुजरता है। तो अगर हम इस हार्ट का काट लेते हैं, मतलब इसको अगर हम काटते हैं तो काटने के बाद इसकी आंतरिक जो संरचना है कुछ इस प्रकार से दिखेगी। चलिए बच्चों हम समझते हैं कि इसके अंदर में किस प्रकार से संरचनाएं होती है, कैसे रक्त यहाँ पर पहुँचता है, कैसे बाहर निकलता है। तो अब हम पढ़ेंगे हृदय की कार्यविधि। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं आंतरिक संरचना। तो हमारा जो हृदय होता है इसमें चार कक्ष होते हैं। चार कक्ष, दो ऊपर के दो जो होते हैं वो आलिंद कहलाते हैं और नीचे के जो दो भाग होते हैं वो कहलाते हैं निलय। ऐसे ही हृदय का जो दो मेन भाग है, बाया और दाया भाग, तो यहाँ पर आप इस तरफ देख रहे हैं ये है दाया हिस्सा जो आपको नीले रंग का दिखाई दे रहा है। तो बच्चों रक्त का रंग नीला नहीं होता है, ये गाढ़े लाल रंग का होता है इस तरफ का, और उस तरफ जो रक्त है उसका रंग लाल दिखाई दे रहा है। इसमें जो रक्त होता है ये सुर्ख लाल होता है। तो नीला रंग केवल आपको दोनों में अंतर समझाने के लिए बनाया गया है, वास्तव में रक्त का रंग नीला नहीं होता है।
तो दाया वाला भाग में जो रक्त बहता है वो बाएं वाले भाग के रक्त से नहीं मिलता है, क्योंकि दाया भाग बाएं भाग से विभाजित है, अलग है दोनों। इनके बीच में होती है विभाजिका सेप्टम, जिससे इधर का रक्त उधर के रक्त, रक्त से नहीं मिलता है। तो चलिए बच्चों, हम समझते हैं कि रक्त जो है इन हार्ट में कैसे आता है और कैसे हमारा हार्ट जो है वो धड़कता है। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं संरचना है महाशिराएं, ये ऐसी नलियां हैं जो शरीर के ऊपरी हिस्से से, मतलब हमारे सिर से, हमारे हाथों से रक्त को हृदय के दाएं आलिंद में पहुंचाती है। तो ऊपरी हिस्से से महाशिराएं रक्त को लेके आ रही है, ऐसे ही हमारे शरीर के निचले हिस्से से, मतलब हमारे पैरों से जो रक्त है ये महाशिराओं के द्वारा दाएं आलिंद में पहुंच रहा है। <clears throat> जो रक्त है महाशिराओं के द्वारा दाएं आलिंद में पहुंच रहा है। तो जब रक्त महाशिराओं के द्वारा शरीर के ऊपरी हिस्से से और निचले हिस्से से दाएं आलिंद में पहुंचता है, तब रक्त यहाँ पर भर जाता है और रक्त जब यहाँ पर भर जाता है तो ये अवस्था कहलाती है शिथिलन अवस्था। अब दाएं आलिंद के बाद नीचे का जो हिस्सा होता है वो होता है दाएं नीले। तो दाएं आलिंद में जब रक्त भरता है तब वहाँ पर जो कपाट पाए जाते हैं, दाएं आलिंद और दाएं नीले के बीच में कपाट पाए जाते हैं, और ये जो कपाट होते हैं इसको हम कहते हैं त्रिवलनी कपाट। देखिए त्रिवलनी कपाट की संरचना कैसे दिख रही है, इस प्रकार की ये संरचना होती है त्रिवलनी कपाट, जिसको हम कहते हैं दरवाजे जैसा होता है कि दरवाज़ा जब खुलेगा तब ये रक्त जो है वहाँ से निकल के दाएं नीले में आ जाएगा। तो ये कब खुलेगा, ये कपाट कब खुलेंगे? जब दाएं नीले में रक्त भरेगा, वहाँ पर एक दाब प्रेशर क्रिएट होगा, प्रेशर क्रिएट होगा तो ये जो कपाट है ये खुलेंगे और दाएं नीले का रक्त कहाँ पर आ जाएगा, दाएं आलिंद का रक्त कहाँ पर आ जाएगा, दाएं नीले में। तो जब दाएं आलिंद का रक्त दाएं नीले में आता है तो दायां आलिंद में संकुचन अवस्था हो जाती है। अब यहाँ पर दाएं नीले में रक्त भर गया तो यहाँ पर कौन सी अवस्था हो गई, शिथिलन अवस्था। अब दायां निलय जब संकुचन होगा, मतलब संकुचन कब होगा, जब दाएं निलय का रक्त कहाँ जाएगा। अब यहाँ पर देखिए रक्त कहाँ जाता है, दाएं निलय का रक्त जाता है फुफ्फुसीय धमनी में। तो दाएं निलय में जो रक्त है ये किस प्रकार का रक्त बह रहा है यहाँ पर, ऑक्सीजन रहित रक्त, अशुद्ध रक्त। ये अब अशुद्ध रक्त को ले जाएगी फुफ्फुसीय धमनी। ठीक है, अभी अपवाद में हमने पढ़ा कि फुफ्फुसीय धमनी ऐसी होती है जो अशुद्ध रक्त को ले जाती है। अब ये अशुद्ध रक्त को कहाँ पर ले जाएगी, तो फुफ्फुसीय धमनी जो होती है ये अशुद्ध रक्त को फेफड़ों तक पहुंचाती है।
फिर वहाँ पर इस रक्त को छोड़ देती है और वहाँ से जो ऑक्सीजन युक्त रक्त है वो फिर से हमारे हृदय में आता है। तो इसको कौन लेके आ रहा है? तो ऑक्सीजन युक्त रक्त को लेके आ रही है फुफ्फुसीय शिराएँ। ये फुफ्फुसीय शिराएँ ऑक्सीजन युक्त रक्त को लेके आती है कहाँ पर? बाएँ आलिंद में। तो जब बाएँ आलिंद में रक्त भर जाता है तब यहाँ पर कौन सी अवस्था हो गई? बिल्कुल सही, शिथिलन अवस्था। तो ये जो रक्त आ रहा है ये है शुद्ध रक्त, ऑक्सीजन युक्त रक्त, मतलब इसमें कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा नहीं है, ऑक्सीजन युक्त रक्त है क्योंकि इसकी आवश्यकता हमारे शरीर को है। अब जब बाएँ आलिंद में रक्त भर जाता है तो यहाँ पर कपाट उपस्थित होते हैं और इसका नाम है द्विवलनी कपाट, जिसको हम कहते हैं बाइकैप्सिड वॉल्व, त्रिवलनी कपाट, ट्राइकैप्सिड वॉल्व। तो ये द्विवलनी कपाट कब खुलेंगे? जब बाएँ आलिंद में रक्त भर जाएगा, यहाँ पर भी एक प्रेशर क्रिएट होगा, तब ये कपाट खुलेंगे और बाएँ आलिंद के संकुचन से जो रक्त है वो कहाँ पर भर जाएगा? बाएँ नीले में। तो बाएँ नीले में जब रक्त भरेगा तब यहाँ पर फिर से कौन सी अवस्था हो जाएगी? शिथिलन अवस्था। और बाएँ आलिंद में कौन सी अवस्था हो गई? संकुचन अवस्था। अब बाएँ नीले में जो रक्त भरा है ये शुद्ध रक्त है और इसकी आवश्यकता हमारे शरीर को है। तो अब बाएँ नीले से ये रक्त पूरे शरीर में कौन पहुंचाता है? तो यहाँ से यहाँ पर देखिए, बाएँ नीले से जो रक्त है ये हमारे शरीर में हार्ट में उपस्थित महाधमनी है। इस पूरे शुद्ध रक्त को महाधमनियाँ लेकर जाती है और शरीर के हर एक कोशिका तक ऑक्सीजन युक्त रक्त को पहुंचाती है। इस प्रकार से जो हमारा हार्ट है वो कार्य करता है। तो बच्चों, मैंने आपको संकुचन और शिथिलन अवस्था बताई। इसमें आपको ये ध्यान रखना है कि हृदय में जब आलिंदों का संकुचन होगा, चाहे बाएँ आलिंद की बात करें, दाएँ आलिंद की बात करें, या नीले का संकुचन होगा, बायां नीले और दायां नीले का अगर संकुचन होगा तो दोनों का संकुचन एक साथ होगा। अगर हृदय में आलिंदों का संकुचन एक साथ होगा और नीले में संकुचन एक साथ होगा, ठीक है, तो आलिंदों में जब संकुचन एक साथ होगा तो रक्त कहाँ पर भरेगा? नीले में भरेगा। और नीले में जब संकुचन एक साथ होगा तो रक्त कहाँ जाएगा? हमारे हृदय से बाहर नलियों में बहेगा, ठीक है। इस प्रकार से जो हमारा हार्ट है वो काम करता है। तो इसका एक बार हम फ्लो चार्ट से समझते हैं, इसका एक सीक्वेंस आपको मालूम रहना चाहिए कि कैसे रक्त आ रहा है, कहाँ से जा रहा है। तो बच्चों, हम इसे एक बार फ्लो चार्ट की सहायता से समझते हैं।
सबसे पहले शरीर के सभी अंगों से जो रक्त है ये कहाँ पर पहुंचेगा? दाहिने आलिंद में। दाएँ आलिंद से रक्त जाएगा दाएँ नीले में। दाएँ नीले से रक्त को जो ले जाएगी वो है फुफ्फुसी धमनी। ये यहाँ पर जो रक्त बह रहा है वो है अशुद्ध रक्त, ठीक है। फुफ्फुसी धमनी इन रक्तों को, रक्त को ले जा रही है और इसको कहाँ छोड़ती है? फेफड़ों में। फेफड़ों से फिर रक्त को, शुद्ध रक्त को लेके आ रही है, वो होती है फुफ्फुसी शिराएं। फुफ्फुसी शिराएं रक्त को कहाँ पर छोड़ेगी? बाएं आलिंद में। बाएं आलिंद से रक्त कहाँ पर जाएगा? बाएं नीले में। फिर बाएं नीले से शुद्ध रक्त को पूरे शरीर में कौन पहुंचाएगी? महाधमनी। इस प्रकार से महाधमनी से फिर से शुद्ध रक्त हमारे शरीर में पहुंच रहा है। तो शरीर का अशुद्ध रक्त हृदय में आ रहा है, वहां से फेफड़ों में जा रहा है, फेफड़ों से शुद्ध रक्त हृदय में आ रहा है और हृदय से फिर से पूरे शरीर में पहुंच रहा है। इस प्रकार से बच्चों हमारा जो हार्ट है वो काम करता है। बच्चों, हमारे हृदय में तंत्रिकाओं की एक व्यवस्था होती है जिसे हम कहते हैं एसए नोड, शिरा आलिंद गांठ, या इसे कहा जाता है साइनो ऑरिकुलर नोड। ये जो तंत्रिकाओं की व्यवस्था होती है जो एक पेस मेकर की तरह कार्य करती है, ये होती है दाएं आलिंद के पास। यहाँ पर आप देख सकते हैं एसए नोड को। इसे पेस मेकर क्यों कहते हैं? पेस मेकर का मतलब होता है, पेस का मतलब होता है गति, मेकर का मतलब बनाना, मतलब ये गति बनाने का काम करता है। और ये जो एसए नोड होता है इसे हृदय का हृदय भी कहा जाता है, क्योंकि हृदय की जो गति है इसे कंट्रोल करने का, इसे नियंत्रित करने का काम ये एसए नोड करता है। तो हुई ना बहुत आश्चर्य की बात। लेकिन अगर हमारे हृदय का ये पेसमेकर या एसए नोड काम करने में अक्षम हो जाए या ठीक से काम न कर पाए, तब क्या किया जाए? तो बच्चों, तब एक आर्टिफिशियल या कृत्रिम पेसमेकर यंत्र लगाया जाता है। इसे ऑपरेशन करके लगाया जाता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये पेसमेकर यंत्र, और इस पेसमेकर यंत्र को हृदय से जोड़ दिया जाता है और ये बिल्कुल हमारे एसए नोड की तरह ही काम करता है। अब हम जानेंगे बच्चों कि हृदय में दोहरा परिसंचरण कैसे होता है। हम इसे दोहरा परिसंचरण क्यों कहते हैं? तो दोहरा परिसंचरण मतलब हृदय से रक्त का एक साथ दो परिपथ से होकर गुजरना, इसे ही हम कहते हैं दोहरा परिसंचरण या डबल ब्लड सर्कुलेशन। तो बच्चों, परीक्षा में ये प्रश्न पूछा जाता है, दोहरा परिसंचरण किसे कैसे कहते हैं या रक्त का परिसंचरण हृदय में एक साथ दो परिपथ में कैसे होता है, ये प्रश्न परीक्षा में पूछा जाता है। तो इसे जब परीक्षा में पूछा जाए तो आपको ये वाला चित्र बनाना होगा। यहाँ पर आप देख रहे हैं स्क्वायर शेप में जो दिख रहा है ये हार्ट को दर्शा रहा है, ये हमारे हृदय को दर्शा रहा है, ठीक है। और एक तरफ हमने लिखा हुआ है, यहाँ पर लिखा हुआ है पूरा शरीर, मतलब पूरे शरीर से रक्त हृदय में जा रहा है, फिर हृदय से रक्त कहाँ पर जा रहा है, फेफड़ों में जा रहा है, फिर फेफड़ों से रक्त कहाँ पर आ रहा है, हृदय में आ रहा है, फिर हृदय से रक्त कहाँ पर जा रहा है, पूरे शरीर में जा रहा है। तो आप समझ गए होंगे, पूरे शरीर से रक्त हृदय में एक बार आ रहा है और ऐसे ही फेफड़ों से रक्त फिर से हृदय में आ रहा है। तो क्या हो रहा है, ये एक साथ होता है और दो बार आ रहा है रक्त हृदय में, इसलिए हम इसे क्या कहते हैं, दोहरा परिसंचरण। चलिए बच्चों, इसको हम अच्छे से समझने का प्रयास करते हैं। तो जो बीच का स्क्वायर शेप में जो बना हुआ है ये हमारे हृदय को दर्शा रहा है, जहाँ पर मैंने यहाँ पर लिखा हुआ है दाया आलिंद, दाया नीले और बाया आलिंद और बाया नीले, क्योंकि हम जानते हैं हृदय के चार कक्ष होते हैं। तो पहला परिपथ को समझते हैं। तो देखिए बच्चों कि जब रक्त का शुद्धिकरण होता है तब रक्त बाएं नीले से रक्त कहाँ पर जाएगा, पूरे शरीर में पहुंचेगा। अब बाएं नीले का जब संकुचन होगा तो रक्त पूरे शरीर में पहुंचेगा, तो इसको कौन लेके जाएगा, महाधमनी। शुद्ध रक्त को कौन लेके जा रही है, महाधमनी। और ये पूरे शरीर की हर एक कोशिकाओं तक इस रक्त को पहुंचा रही है। अब शरीर में जो अशुद्ध रक्त है, मतलब ऑक्सीजन रहित जो रक्त है, उसे पूरे शरीर से महाशिराएं लेके जा रही है, कहाँ पर, दाएं आलिंद में। तो दाएं आलिंद में जब रक्त भरता है तब दाएं आलिंद और दाएं नीले के बीच में जो वॉल होते हैं वो खुलते हैं और अशुद्ध रक्त दाएं नीले से कहाँ पर आता है, दाएं आलिंद से कहाँ पर आता है, दाएं नीले में। अब दाएं नीले में, नीले से यह अशुद्ध रक्त कौन लेके जा रही है, फुफ्फुसे धमनी लेके जा रही है, कहाँ, फेफड़ों तक पहुंचा रही है, फेफड़ों तक इस रक्त को पहुंचा रही है। और फेफड़ों में ये जो रक्त है यहाँ पर ऑक्सीकरण होता है और फेफड़ों से फिर शुद्ध रक्त लेके आ रही है फुफ्फुसे शिराएं। आप यहाँ पर देख रहे हैं फुफ्फुसे शिराएं शुद्ध रक्त को लेकर आ रही है, कहाँ पर पहुंचा रही है, बाएं आलिंद में।
बाएँ आलिंद से शुद्ध रक्त कहाँ पर पहुंचेगा? बाएँ नीले में। बाएँ नीले से रक्त फिर से कहाँ जाएगा? पूरे शरीर में पहुंचेगा। तो एक परिपथ में क्या हो रहा है? पूरे शरीर से रक्त हृदय में आ रहा है। दूसरे परि, परि, परिपथ में क्या आ रहा है? पूरे फेफड़ों से शुद्ध रक्त जो है हृदय में आ रहा है। एक तरफ़ अशुद्ध रक्त आ रहा है, एक तरफ़ शुद्ध रक्त आ रहा है। तो ये दोनों जो क्रियाएँ होती है एक साथ होती है, इसलिए हम इसे दोहरा परिसंचरण कहते हैं। तो बच्चों, जब रक्त का बहाव धमनियों में होता है या रक्त का बहाव रक्त वाहिनियों में होता है तो वहाँ पर वाहन, वाहिनियों की जो दीवारें होती है उन पर एक दाब क्रिएट होता है, एक प्रेशर क्रिएट होता है, जिसे हम कहते हैं रक्त दाब, रक्तचाप या ब्लड प्रेशर। तो ब्लड प्रेशर हम किसे कह रहे हैं बच्चों? रक्त जो कि एक तरल संयोजी ऊतक है। इन तरल संयोजी ऊतक जो होता है, ये जो रक्त होता है ये वाहिनियों से बहता है, मतलब नलियों से बहता है। और जब ये रक्त नलियों से बहता है तब रक्त नलियों की दीवारों पर एक दबाव उत्पन्न होता है और ये जो दबाव उत्पन्न होता है इसी को हम क्या कह रहे हैं? Blood pressure. तो बच्चों, एक वयस्क व्यक्ति का नॉर्मल जो ब्लड प्रेशर होता है, सामान्य रक्तचाप जो होता है वो होता है 120 बाय 80 एम एम एच जी, एक सौ बीस बटे अस्सी एम एम एच जी। तो ये जो रक्तचाप आया है, ये जो आंकड़ा आया है, ये किस हिसाब से आया है? तो क्या होता है कि जब निलय, निलय जो हमारा हृदय है, हृदय में निलय की दीवारों में जब संकुचन होगा, संकुचन होगा मतलब निलयों की दीवारों से रक्त कहाँ पर जाएगा? धमनियों में जब जाता है, तब निलयों के संकुचन के समय वहाँ पर जो दाब उत्पन्न होता है धमनियों की दीवारों पर, वो एक सौ बीस एम एम एच जी एक नॉर्मल जो ब्लड प्रेशर आएगा। ये वाला जो प्रेशर होता है 120 एम एम एच जी, ये होता है सिस्टोलिक प्रेशर, सिस्टोलिक दाब इसे कहा जाता है। सिस्टोलिक दाब कब होगा? जब निलयों की दीवारों में संकुचन होगा और जो हृदय है रक्त को धमनियों में पंप करेगा। और ऐसे ही जब निलयों की दीवारों में शिथिलन होता है तब धमनियों में जो दाब उत्पन्न होता है वो नॉर्मल जो दाब होता है वो होता है 80 एम एम एच जी। तो इस प्रकार का जो दाब होता है इसको हम नॉर्मल बीपी कहते हैं, 120 बटे अस्सी। तो एक वयस्क व्यक्ति में जो बीपी होता है 90 से 120 के बीच में अगर आ रहा है तो ये सिस्टोलिक दाब है, इसको नॉर्मल कहा जाता है। ऐसे ही डायस्टोलिक दाब जो कि 60 से 80 के बीच में अगर आता है किसी वयस्क व्यक्ति तक का, तो ये भी नॉर्मल माना जाता है, जो कि होता है डायस्टोलिक प्रेशर। अब इसे नापते कैसे है? तो आपने देखा होगा कि नॉर्मली डॉक्टर के पास एक यंत्र होता है जिसे हम कहते हैं स्पेग्मोमैनोमीटर। यहाँ पर आप देख रहे हैं, ये स्पेग्मोमैनोमीटर की सहायता से हम किसी भी व्यक्ति का ब्लड प्रेशर नाप सकते हैं। तो क्या होता है कि इसमें एक पट्टी जैसा बना होता है, देखिए यहाँ पर आप ये हाथ पे यहाँ पर लपेटा है, ठीक है, और इसको लपेटा जाता है और एक पंप जैसा दिख रहा है, इससे हवा भरते हैं और हवा भरने से धमनियों की दीवारों पर प्रेशर क्रिएट होता है, जिससे एक आंकड़ा आता है। यहाँ पर आप एक स्केल देख रहे हैं जिसमें एक तरफ डायस्टोलिक और एक तरफ सिस्टोलिक प्रेशर लिखा हुआ है। अगर सिस्टोलिक प्रेशर 90 से 120 के बीच में आता है तब ये नॉर्मल है। ऐसे ही डायस्टोलिक प्रेशर 60 से 80 के बीच में अगर आता है तब भी ये नॉर्मल कहा जाता है। तो अगर ब्लड प्रेशर 120 बटे 80 से ज़्यादा आता है तो ये हो जाता है हाई ब्लड प्रेशर। ऐसे ही 120 बटे 80 से अगर ये कम आता है तो अब ये कहलाता है लो ब्लड प्रेशर। और दोनों ही जो ब्लड प्रेशर है बहुत ही खतरनाक होते हैं और हमें डॉक्टर को दिखाना होता है, रेगुलर दवाइयाँ लेनी होती है ताकि हमारे जो रक्त का ब्लड, जो हमारे ब्लड का प्रेशर है वो नॉर्मल रहे। तो इस प्रकार बच्चों, आपने देखा होगा कि जब हमारा हृदय धड़कता है तो एक साउंड सुनाई देता है, एक आवाज़ सुनाई देती है। यहाँ पर आप देख रहे हैं आवाज़ आ रही होगी आपको। तो ये जो साउंड सुनाई दे रहा है, ये साउंड कुछ इस प्रकार से है, लब डब लब डब। हम इस साउंड को कहते हैं लब डब। तो ये आवाज़ हमें ऐसे क्यों सुनाई देती है? तो क्या होता है, जब निलयों का संकुचन होता है, ठीक है, तो निलयों के संकुचन के समय में आलिंद और निलयों के बीच के वॉल्व बंद होने से ये साउंड सुनाई देता है। और निलय के शिथिलन के समय जब धमनी और निलय के बीच के वॉल्व बंद हो जाते हैं तब ये डब साउंड सुनाई देता है। तो इसीलिए हम कहते हैं लब डब साउंड। हमारा जो हार्ट धड़कता है तो आवाज़ आती है लब डब की। तो रक्त का बहाव को हमने रक्तचाप के आंकड़ों से समझ लिया किस प्रकार से होता है। तो बच्चों, रक्त का बहाव जब हमारे शरीर में हृदय की तरफ होता है या हृदय से शरीर, पूरे शरीर की तरफ होता है, तब ये समानांतर क्रम में होता है। समानांतर क्रम में मतलब सभी अंगों तक समान दर से रक्त का बहाव हो रहा है। लेकिन हमारे शरीर के कुछ अंगों में रक्त का जो बहाव है ये श्रेणी क्रम में होता है, ठीक है। तो श्रेणी क्रम में मतलब एक सीक्वेंस में होता है, एक अंग से दूसरे अंग की तरफ होगा, फिर दूसरे अंग से तीसरे अंग की तरफ होता है, एक श्रेणी क्रम में होता है। तो हम यहाँ पर देखेंगे जैसे कि कुछ अंग है हमारे शरीर में, तो जैसे आंतों से, ठीक है, हमारे शरीर के आंतों से रक्त जो है यकृत में जाता है और यकृत से रक्त जो है ये हृदय में पहुंचता है और ये श्रेणी क्रम में होता है। क्या श्रेणी क्रम में रक्त का बहाव हमारे शरीर के लिए ज़रूरी है? तो हम कहेंगे हाँ, इससे हमारे शरीर को काफ़ी फ़ायदा होता है जब रक्त का बहाव श्रेणी क्रम में होता है। क्यों? क्योंकि जब रक्त का बहाव श्रेणी क्रम में होता है तब रक्त धीमी गति से बहता है, इसकी गति जो होती है बहुत धीमी होती है और इस समय प्रतिरोध भी ज़्यादा होता है। तो प्रतिरोध ज़्यादा होने से रक्त की गति जो होती है वो क्या हो जाती है, धीमी हो जाती है। और धीमी होने से क्या होता है, रक्त के द्वारा पोषक पदार्थ हम जानते हैं हर एक कोशिका तक पहुंचते हैं। तो रक्त क्या करेगा, एक अंग से पोषक पदार्थों को शरीर के दूसरे अंग में पहुंचाने का काम कर रहे हैं, अपशिष्ट पदार्थों को भी ले रहा है। तो क्या हो रहा है, रक्त अपशिष्ट पदार्थ को लेने का काम और पोषक पदार्थों को शरीर के अन्य हिस्सों में पहुंचाने का काम हो रहा है, ठीक है। और ये धीमी गति से होता है। और साथ ही अगर पोषक तत्वों की मात्रा हमारे शरीर में ज़रूरत से, हमारे रक्त में अगर पोषक तत्वों की मात्रा ज़्यादा हो जाए तो भी ये हमारे शरीर के लिए नुकसानदायक होता है। तो रक्त में इन पोषक पदार्थों की मात्रा नियंत्रित रहनी चाहिए। तो क्या होता है, तो छोटी आंत से जो भोजन का अवशोषण होता है, तो अगर रक्त की मात्रा, रक्त में पोषक तत्वों की मात्रा ज़रूरत से ज़्यादा है, तब ये क्या करेगा, रक्त इन पोषक तत्वों को यकृत तक ले जाएगा और पोषक तत्वों को वहाँ पर छोड़ देगा। मतलब कुछ समय तक यकृत में ये पोषक तत्व संग्रहित रहते हैं। और जब पता चलता है कि हमारे शरीर में इन पोषक तत्वों की आवश्यकता है, मतलब शरीर में अगर, रक्त में अगर इन पोषक तत्वों के पोषक तत्वों की कमी हो जाए, तो फिर से यकृत क्या करेगा, इन पोषक तत्वों को रक्त में फिर से छोड़ देता है। तो ये जो रक्त का बहाव हो रहा है ये श्रेणी क्रम में हो रहा है। तो कैसे हो रहा है, रक्त पोषक तत्वों को आंतों से यकृत तक ले जा रहा है, यकृत से फिर ये जो रक्त है कहाँ पर जा रहा है, हृदय तक जा रहा है। इस प्रकार का जो बहाव होता है इसे हम श्रेणी क्रम का बहाव कहते हैं। ऐसे ही बच्चों, यकृत में कुछ विषैले पदार्थ जो शरीर में बनते हैं उसे यकृत क्या करता है, हानि रहित पदार्थों में बदल देता है और ये हानि रहित जो पदार्थ होते हैं फिर से ये रक्त में हमारे रक्त में फिर से मिल जाते हैं, फिर से इनका अवशोषण होता है। इस प्रकार से रक्त का बहाव श्रेणी क्रम और समानांतर क्रम दोनों में होता है। अब हम बात करेंगे बच्चों, परिवहन तंत्र में रक्त की क्या भूमिका है। तो रक्त जैसे कि हम जानते हैं एक तरल संयोजी ऊतक है। कोशिकाओं की जब खोज हुई थी उसके बाद रक्त कोशिकाओं का भी अवलोकन किया गया, तब देखा गया कि इसमें एक जल जैसी, जल जैसा द्रव्य जो है इसमें कुछ कोशिकाएं बहती हुई नजर आई थी और जिसमें ये पता चला कि जो रक्त है ये दो मुख्य घटकों से मिलकर बना है। एक होता है प्लाज्मा और दूसरी होती है कोशिकाएं। तो प्लाज्मा जो होता है ये जल जैसा द्रव्य होता है जिसमें 90% पानी होता है और जिसमें से 10% प्रोटीन पाया जाता है और इन 10% प्रोटीन में 9% प्रोटीन होता है और 1% जो होता है जिसमें मुख्य रूप से लवण और कुछ गैसें पाई जाती हैं। इस प्रकार जो प्लाज्मा होता है ये रंगहीन जल जैसा ही द्रव्य होता है जो कि हमारे रक्त में पाया जाता है। अब है कोशिकाएं। जो कोशिकाएं होती है या कणिकाएं हम कहते हैं, ये तीन प्रकार की होती हैं। एक होती है आरबीसीज, रेड ब्लड सेल, हिंदी में हम कहते हैं लाल रक्त कणिकाएं, डब्ल्यूबीसीज, व्हाइट ब्लड सेल, श्वेत रक्त कणिकाएं, और तीसरा होती है प्लेटलेट्स। तो बच्चों, ये जो लाल रक्त कणिकाएं होती है इनको एरिथ्रोसाइट्स भी कहा जाता है और ये चकती जैसी दिखती है। आप देख रहे हैं यहाँ पर, ये दिख रही है आपको, ये चकती जैसी दिख रही है और इनकी संख्या रक्त में ज़्यादा होती है। इनका क्या काम होता है? इनमें एक विशेष प्रकार का पदार्थ पाया जाता है, एक वर्णक पाया जाता है जिसका नाम है हीमोग्लोबिन, और इसी हीमोग्लोबिन के कारण रक्त का जो रंग है वो लाल होता है।
ये जो वर्णक होता है हीमोग्लोबिन, ये लोहयुक्त वर्णक होता है और इस वर्णक के साथ ऑक्सीजन जब जुड़ जाती है, मतलब ऑक्सीजन के परिवहन में ये वर्णक बहुत सहायता करता है। तो जब किसी कोशिका में ऑक्सीजन की कमी हो जाती है, तब ये ऑक्सीजन जो है ये हीमोग्लोबिन से अलग हो जाती है और हीमोग्लोबिन से मुक्त होकर ये उस कोशिका में पहुंच जाती है जहां पर ऑक्सीजन की कमी हुई है और उस कोशिका से फिर कार्बन डाइऑक्साइड बाहर निकलकर फिर से रक्त में मिल जाती है। इस प्रकार से हमारे शरीर की लाल रक्त कणिकाएं जो होती है ऑक्सीजन के परिवहन में सहायता करती है। दूसरी होती है श्वेत रक्त कणिकाएं, जिसको हम कहते हैं ल्यूकोसाइट। ये देखिए यहाँ पर अलग-अलग आकार की श्वेत रक्त कणिकाएं आपको दिख रही है। ये रंगहीन होती है, इनका कोई लाल रंग नहीं होता, ये रंगहीन होती है। तो इसका क्या कार्य होता है? ये हमारे शरीर की सुरक्षा करती है संक्रमण से, रोगाणुओं से हमारे शरीर को बचाती है। ये इनका मुख्य रूप से काम होता है। तीसरा होता है प्लेटलेट्स, जिसको हम कहते हैं थ्रोम्बोसाइट। रक्त का थक्का जमाने का काम इन्हीं प्लेटलेट्स के कारण होता है। जब हमको चोट लग जाती है, चोट जब लगती है तो खून बहने लगता है, तो जहाँ पर चोट लगती है वहाँ पर हमारे रक्त में उपस्थित प्लेटलेट्स जाकर रक्त का थक्का जमाते हैं, जिससे रक्त बहने से, ताकि रक्त जो है हमारे शरीर से बहे ना, बाहर ना निकले। इस प्रकार से ये जो प्लेटलेट्स होते हैं ये घाव को भरने का काम करते हैं। तो बच्चों यहाँ पर आप देखेंगे कि जब रक्त का एक प्रोसेस होती है, सेंट्रीफ्यूगेशन प्रोसेस होती है, जब रक्त का सेंट्रीफ्यूगेशन किया जाता है तब कुछ इस प्रकार से रक्त में उपस्थित घटक हमको दिखाई देंगे। यहाँ पर आप देख रहे हैं एक परख नली में सबसे नीचे जो गाढ़ा द्रव है ये है हमारा आरबीसी, बीच में आपको दिख रहा है ये है डब्ल्यूबीसी, और सबसे ऊपर में पानी जैसा जो तरल पदार्थ दिखाई दे रहा है ये है प्लाज्मा। कुछ इस प्रकार से ये दिखता है और इन तीनों के मिलने से ही रक्त का निर्माण होता है। आइए बच्चों हम जानते हैं कि रुधिर के, रक्त के क्या कार्य होते हैं। परीक्षा में ये प्रश्न पूछा जाता है रुधिर के कार्य, इसलिए आप कम से कम चार पांच कार्य रुधिर के याद करके रखिए। तो रुधिर का कार्य होता है गैसों का विनिमय करना। हमने देखा कि रुधिर ऑक्सीजन को ले जा रहा है, कार्बन डाइऑक्साइड को ले जा रहा है, ये गैसों का विनिमय करने का काम करता है। दूसरा, पोषक तत्वों का परिवहन करता है, उत्सर्जन, उत्सर्जी पदार्थों का परिवहन करने का काम भी करता है, रोगों से हमारे शरीर की रक्षा करता है, हमारे शरीर के तापमान को नियंत्रित करने का कार्य भी रक्त करता है। बच्चों, आपने कोलेस्ट्रॉल के बारे में सुना है?
कोलेस्ट्रॉल एक मोम जैसा पदार्थ होता है जो हमारे धमनियों में जम जाता है और इसका निर्माण यकृत में होता है। और ये मोम जैसा पदार्थ जिसको हम कोलेस्ट्रॉल कहते हैं, ये हमारे शरीर के लिए कुछ मात्रा में तो उपयोगी है, लेकिन अगर इसकी मात्रा ज़रूरत से ज़्यादा हो जाए तो ये हमारे शरीर के लिए हानिकारक हो जाता है। तो कोलेस्ट्रॉल जब धमनियों में जम जाता है तब दिल का दौरा पड़ता है, जिसको हम कहते हैं हार्ट अटैक। तो इसलिए हमारे शरीर में कोलेस्ट्रॉल की मात्रा नियंत्रित होनी चाहिए। तो कोलेस्ट्रॉल की मात्रा क्यों बढ़ जा रही है? क्योंकि हम कुछ ऐसी चीज़ों का, आ, ऐसी चीज़ों को ग्रहण कर रहे हैं जो हमारे शरीर के लिए आ, हानिकारक है और कहीं ना कहीं वसा की मात्रा को ये बढ़ा रही है। तो कोलेस्ट्रॉल एक प्रकार का वसा ही है। जैसे कि आप कुछ फैटी चीज़ों को ले रहे हैं, कुछ वसी चीज़ों का अगर आप ज़्यादा सेवन कर रहे हैं, अल्कोहल को ज़्यादा ले रहे हैं, शराब को ज़्यादा पी रहे हैं, ज़्यादा धूम्रपान कर रहे हैं, ऐसी चीज़ों से कोलेस्ट्रॉल की मात्रा जो है हमारे शरीर में बढ़ जाती है, जिससे धमनियों में ये मोम जैसा पदार्थ जम जाता है और जिससे दिल का दौरा पड़ सकता है, क्योंकि धमनियों से जो रक्त का बहाव है वो ठीक से नहीं हो पाता है और जिससे दिल का दौरा पड़ जाता है। अब अब हम बात करेंगे बच्चों लसिका तंत्र की। जैसे हमने रुधिर के बारे में जाना है, वैसे ही लसिका होती है जो कि रंगहीन द्रव्य है। तो ये जो लसिका है इसका निर्माण कैसे हो रहा है? तो जब रक्त वाहिनियों से रक्त बहता है तो रक्त वाहिनियों में जब अतिरिक्त दबाव से कुछ प्लाज्मा बाहर निकलकर ऊतकों के बीच में आ जाता है और यही जो रंगहीन द्रव्य है इसे हम लसिका कहते हैं। इस लसिका में प्रोटीन की मात्रा बहुत कम होती है, इसमें अपशिष्ट पदार्थों की मात्रा ज़्यादा होती है। तो बच्चों परीक्षा में रुधिर और लसिका के बीच में अंतर भी पूछा जाता है, ये भी चार नंबर के लिए आता है। जैसे धमनी शिरा में पूछा जाता है, वैसे रुधिर लसिका में भी अंतर पूछा जाता है, तो ये भी आपको याद करना है। तो रुधिर को ले जाने के लिए जैसे रुधिर वाहिनियाँ होती है, वैसे लसिका को ले जाने के लिए लसिका वाहिनियाँ होती हैं। और ये लसिका वाहिनियाँ क्या करती है, ये द्रव्य को ऊतकों से एकत्रित करती है और शिरा में जो रक्त है उसमें फिर से ले जाती है। इससे रक्त का जो संगठन है वो बना हुआ रहता है। अब जानते हैं कि ये जो लसिका है इनके क्या कार्य होते हैं। तो लसिका में भी कुछ मात्रा में प्लाज्मा और श्वेत रक्त कणिकाएं होती है और इनका काम हो, कर, होता है।
रोगों से रक्षा करना, संक्रमण से बचाव, ये हमारे शरीर की करती है। साथ ही हमारे शरीर के जो ऊतक होते हैं इनकी मरम्मत करती है और इनका मुख्य काम होता है वसा का परिवहन करना, वसा को ले जाना। और लसिका वाहिनियों में भी वॉल पाए जाते हैं और जिसके कारण जब इनमें से कुछ पदार्थ गुजरते हैं तब यहाँ पर भी क्रमानुकुंचन होता है, जिससे लसिका वाहिनियों से लसिका जो होती है बहकर जाती है और फिर रक्त में जाकर मिल जाती है। इस प्रकार से ये जो लसिका तंत्र है ये हमारा कार्य करता है।